देश के सभी गाउं में बिजली को लेकर केंद्र सरकार ज्यादा जोर दे रही है इसे ध्यान में रखते हुए दीन दयाल उपाध्याए ग्राम जियोती योजना शुरू की गई जिसके तहत गाउं में तीजी से विद्योती करण किया गया है ओडीशा के कटक जिले में बहराना गाउं में हाल ही में बिजली पहुँची जिससे ग्रामीडों में खुशी का माहौल है पहले तो हमारी गाउं में इलेक्रिशेट नहीं था इसलिए बड़ी दिकत हो रहा है एक मोबाइल भी चार्ज करने के लिए हमको लगबग 4-5 किलोमेटर जाना पड़ता है तो हमको टीबी भी देखने के लिए बड़ी मुसिबत हो रहा है ये ट्रांसफरम ने लगबग 4-5 माइने के अंदर में बाइठा है प्रधान मंत्री जी तो गरीबों के लिए आच्छा कदम उठाए है हम प्रधान मंत्री जी के आवारे हूं हमें इस जोजना की अंतरगत लगबग जो सारी निफिसर है हम प्रधान मंत्री जी को धन्यवाद दिना चाहता हूं प्रधान मंत्री जी हमारे लिए उन्होंने एक आच्छा जुजना बनाया है और हमें इसके जुजना की अंतरगत लाब मिल रहा है पूरे गाउं में बिजली आने से खुशी का माहौल है बच्चों की पढ़ाई में सुविधा हुई है तो वही मनुरंजन की लिए लोग टीवी भी देख पाते हैं ग्रामीर्ड सरकार के इस प्रयाज से संतोष्ट है ग्रामीर्ड इलाकों को लेकर सरकार की गंभीरता का अंदाज आप इन तस्वीरों से लगा सकते हैं ओडीशा के बहराना गाओं में बिजली आने से ग्रामीर्डों के दिन पदल गए हैं